अस्सलाम वालेकुम। हमने हमारे पिछले वीडियो Purpose of creation के introductory पार्ट में डिस्कस किया था। Purpose of creation के जवाब को जानने के लिए हमें दो prospective से इसको समझना होगा। अगर आपने हमारे Purpose of creation के introductory पार्ट नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में दिए लिंक से ज़रूर देखें। इस वीडियो में हम दोनों prospective में से पहला prospective, prospective of creation, यानी इस जहाँ में बसने वालों के नज़रिए से Purpose of creation क्या है, इसको डिस्कस करेंगे। ये जनरली एक Atheistic व्यू है, यानी Atheist जैसे Purpose of creation या पर्पस ऑफ लाइफ को मानते हैं, ये वो prospective है। Atheist, उनको अपनी ज़िंदगी में कोई ख़ास मकसद नहीं होता। वो ये मानते हैं कि ये दुनिया और इसमें जो भी है उनका होना और बनना एक महज बाई चांस एक्शन है, और इस philosophy के अनुसार उनके लिए ज़िंदगी के मकसद के मुतालिक इंसान और जानवर दोनों ही सेम हैं और सेम है उनका पर्पस ऑफ existence. इनके पास अपनी ज़िंदगी में कोई ख़ास मकसद नहीं होता। उनके लिए ज़िंदगी का मकसद और मतलब है खाना, पीना, सोना, आराम करना, बच्चे पैदा करना और ज़िंदगी को मस्ती और धूमधाम से जीना बिना किसी रोक टोक के, जब जो मर्ज़ी वो करना। अच्छा बुरा भी वो खुद अपने हिसाब से डिसाइड करते हैं। उनके लिए दुनिया की बाकी चीज़ें और बाकी इंसान मैटर नहीं करते, वो बस खुद के लिए ही जीते हैं बिना किसी डेफिनेट और बेसिक लाइफ फंडामेंटल्स या प्रिंसिपल्स के। और इसलिए कि उनके ज़िंदगी में कोई ख़ास मकसद नहीं होता तो वो मेहनत करते हैं ज़िंदगी के मटेरियलिस्टिक चीज़ों को बेहतर बनाने की, जैसे खाने में सबसे अच्छा, पीने में सबसे अच्छा, अच्छी गाड़ी, अच्छा घर, बहुत सारे पैसे और पॉपुलैरिटी। वो इन्हीं चीज़ों को मकसद बनाकर ज़िंदगी में मेहनत करते हैं। वो बस अपने लिए जीते हैं, वो झूठ सच के बीच कोई फ़र्क नहीं करते हैं, पर्सनल बेनिफिट्स के लिए कुछ भी करते हैं और इसी तरह अपनी ज़िंदगी को मटेरियलिस्टिक बना देते हैं। और इनडायरेक्टली materialism यानी a belief that money and possessions are the most important things of life, इसको ही अपना भगवान और फंडामेंटल बना लेते हैं। और इसलिए ये ड्रग्स बनाते हैं पैसे कमाने के लिए, बॉम्ब्स बनाते हैं पैसे और गलत पावर के लिए। ये फॉर्निकेशन, एडल्ट्री, पोर्नोग्राफी ऐसे गंदे चीज़ों में इन्वॉल्व होते हैं, बस पैसे, फेम और अपने मज़े के लिए। और उनको ये चीज़ें करने से कोई फ़र्क भी नहीं पड़ता क्योंकि उन्होंने ऑलरेडी अपनी ज़िंदगी को materialism का मकसद दे दिया होता है। But definitely there are exceptions, although exceptions are rare, क्योंकि हर किसी का सेम आइडियोलॉजी या रीज़न नहीं होता। कुछ ऐसे भी हैं Atheist जिनको ये पता है कि कोई सुपरनेचुरल पावर है जो इस नेचर ऑफ लॉ को चलाता है, लेकिन वो रिलीजियस ग्रुप्स की गलतियों को देखते हुए धर्म को छोड़ के Atheist बन जाते हैं।
लेकिन फिर भी वो ढूंढते रहते हैं उस सुपर नेचुरल पावर को। और हालांकि हमने ये पॉइंट्स एथियस्ट की फ़िलोसॉफी और जीने के तरीके से डिस्कस किया है, लेकिन ऐसे ज़िंदगी सिर्फ एथियस्ट ही नहीं बल्कि pseudo-believers भी जी रहे होते हैं। फ़र्क इतना है कि एथियस्ट का पॉइंट क्लियर है, लेकिन एक pseudo-बिलीवर कहता कुछ है और करता कुछ है, दिल में कुछ, ज़ुबान पे कुछ और काम कुछ और ही करता है। कुछ ऐसे भी लोग हैं जो सोशली तो कहते हैं भगवान को मानते हैं और सारे रिचुअल्स भी फॉलो करते हैं, लेकिन जब उनसे इंटेलेक्चुअली पूछा जाए तो वो कहते हैं भगवान गॉड ये सब कुछ नहीं होता, बल्कि ये सब लोगों का बनाया हुआ कंसेप्ट है। They are truly living the worst hypocritical life. तो ये था क्रिएशन का prospective, purpose of creation और existence के प्रति। आप अपने ओपिनियंस और क्वेरीज comment सेक्शन में ज़रूर शेयर करें या मेल करें हमारे मेल आईडी पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। हमारे Purpose of creation सीरीज़ के नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट सैटरडे को अपलोड किया जाएगा, जिसमें हम इस टॉपिक के सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट को डिस्कस करेंगे, prospective of Creator. ईश्वर या भगवान का क्या कहना है इस सृष्टि के बनाने के मकसद के बारे में। तो मिलते हैं अगले हफ्ते। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम।